अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य पूर्वार्धे त्र्यशीतितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। अणिमादिगुणैश्वर्ययुक्ता सा नृपभामिनी। एवं बभूव चूडाला घनाभ्यासवती सती। जगामाकाशमार्गेण विवेशाम्बुधिकोटरं चचार वसुधापीठं गङ्गेवामलशीतला। क्षणमप्यगता भर्तुर्वक्षसश्चेतसस्तथा। सर्वेषु वासराज्येषु लक्ष्मीरिव जगत्सु च। आकाशगामिनी श्यामा विद्युत्प्रारम्भभूषणा। बभ्राम मेघमालेव गिरिमाला महीतले। काष्ठं तृणोपलं भूतं खम्बातमनलं जलं निर्विघ्नमभिषत्सर्वं तन्तुर्मुक्ताफलं यथा। मेरोरुपरि शृङ्गाणि लोकपालपुराणि च। दिग्व्योमोदररन्ध्राणि विजहार यथा सुखम्। तिर्यग्भूतपिशाचाद्यैः सह नागामरासुरैः। विद्याधराप्सरः सिद्धैर्व्यवहारं चकारसा। यत्नेन तं च भर्तारमात्मज्ञानामृतं प्रति। बहुशो बोधयामास चूडाला न विवेदसः। कलाविदग्धा मुग्धा च वालेयं गृहिणी मम। इत्येवं केवलं राजा स चूडालां विवेदताम्। एतावतापि कालेन तामेवं गुणशालिनीं। वालो विद्यामिव नृपश्चूडालां न विवेदसः।
साप्यलब्धात्मविश्रान्तेस्तां सिद्धिश्रियमात्मनः। दर्शयामास नो राज्ञः शूद्रस्येव मखक्रियाम्। श्रीराम उवाच। महत्याः सिद्धयोगिन्यास्तस्या अपि शिखिध्वजः। यत्नेन प्राप नो बोधं बुध्यतेऽन्यः कथं प्रभो। श्रीवसिष्ठ उवाच। उपदेशक्रमो राम व्यवस्थामात्रपालनम् ज्ञप्तेस्तु कारणं शुद्धा शिष्यप्रज्ञैव राघव। न श्रुतेन न पुण्येन ज्ञायते ज्ञेयमात्मनः। जानात्यात्मानमात्मैव सर्पः सर्पपदानिव। श्रीराम उवाच। एवं स्थिते बाथ मुने कथमेतज्जगत्स्थितौ क्रमो गुरूपदेशाख्यः स्वात्मज्ञानस्य कारणम्। श्रीवसिष्ठ उवाच। अत्यन्तकृपणः कश्चित् किराटो धनधान्यवान्। अस्ति विन्ध्याटवीकक्षे कुटुम्बी ब्राह्मणो यथा। तस्यैकदा निपतिता गच्छतो विन्ध्यजङ्गले। एका वराटिका राम तृणजालकसंवृते। कार्पण्यात् स प्रयत्नेन सर्वं तृणतुषादिकम् कपर्दकार्थमभितो दुधाव दिवसत्रयम्। कपर्दकाः स्युर्भवता चत्वारोष्टौ च कालतः। ततः शतं सहस्रं च सहस्रे चेति चेतसा।
कलयञ्जङ्गले दीनो रात्रिन्दिवमतन्द्रितः। जनहाससहस्राणि बुबुधे न परं तु सः। ततो दिनत्रयस्यान्ते तेन तस्माच्च जङ्गलात्। पूर्णेन्दुबिम्बप्रतिमो लब्धश्चिन्तामणिर्महान्। तं प्राप्य तुष्टहृदयः समागम्य गृहं सुखं प्राप्ताखिलजगद्भूतिः शान्तसर्वतया स्थितः। एवं यथा किराटेन कपर्दान्वेषणेन तत् रत्नं लब्धं जगन्मूल्यमहोरात्रमखेदिना। तथा श्रुतोपदेशेन स्वात्मज्ञानमवाप्यते। अन्यदन्विष्यते चान्यल्लभ्यते हि गुरुक्रमात्। ब्रह्म सर्वेन्द्रियातीतं श्रुतादीन्द्रियसंविदः। तेनोपदेशादनघ नात्मतत्त्वमवाप्यते। गुरूपदेशं च विना नात्मतत्त्वागमो भवेत्। केन चिन्तामणिर्लब्धः कपर्दान्वेषणं विना। तत्त्वस्यास्य महार्थस्य गुरूपकथनं गतम्। अकारणं कारणतां मणेरिव कपर्दकः। पश्य राघव मायेयं मोहिनी महतामपि। अन्यदन्विष्यते यत्नादन्यदासाद्यते फलम्। अन्यत् करोति पुरुषः फलमन्यदेव। प्राप्नोति यत्त्रिषु जगत् स्ववलोक्यते च। तस्मादनन्तरभवस्य जगद्भ्रमस्य श्रेयोतिवाहनमसङ्गमनिच्छयैव।
इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे पूर्वार्धे चूडालोपाख्याने किराटोपाख्यानं नाम त्र्यशीतितमः सर्गः। अथ चतुरशीतितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। ततः शिखिध्वजो राजा तत्त्वज्ञानपदं विना। आजगाम परं मोहं तमोऽन्धत्वमिवा प्रजाः। दुःखाग्निदीपितमना मनागपि विभूतिषु। तास्वभीष्टोपनीतासु न रेमेऽग्निशिखास्विव। एकान्तेषु दिगन्तेषु निर्झरेषु गुहासु च। आजगामरतिं जन्तुर्मुक्तेषुर्व्याधतो यथा। राघवत्वमिवाशेषाः सान्त्वानुनयबोधनैः। प्रार्थितः कार्यते भृत्यैर्महीपो दिवसक्रियाः। नित्यमुद्दामवैराग्यः परिभ्राडिव शान्तधीः। खिद्यते च महाभोगान् स भोक्तुं च श्रियं स्थितः। ददावतितरां दानं गोभूमिकनकादिकं देवेभ्यो ब्राह्मणेभ्यश्च स्वजनेभ्यश्च मानद। चचार च तपः कर्तुं कृच्छ्रचान्द्रायणादिकं परिबभ्रामतीर्थानि वनान्यायतनानि च। स तथापि विशोकत्वं न मनागपि लब्धवान्। अनिधानां खनन् भूमिं निधानार्थे निधिं यथा। रात्रिन्दिवं महानेश शुष्यत्येव कृशानुना। चिन्तया चिन्तयामास संसारव्याधिभेषजः।
चिन्तापरवशो दीनो राज्यं स्वस्य विशोपमम् महाबिभवमप्यग्रे नापश्यत् खिन्नया धिया। अथैकदैकान्तगतां चूडालामङ्कमागताम् इदं मधुरया वाचा समुवाच शिखिध्वजः। शिखिध्वज उवाच। भुक्तं राज्यं चिरं कालं भुक्ता बिभवभूमयः। अधुनास्मि विरागेण युक्तो गच्छामि काननम्। न सुखानि न दुःखानि नापदो न च सम्पदः। क्रोडीकुर्वन्ति तन्वङ्गि मुनिं वननिवासिनम्। न देशभङ्गसम्मोहो न सङ्ग्रामे जनक्षयः। राज्यादप्यधिकं मन्ये सुखं वननिवासिनाम्। स्तवकस्तनधारिण्यो रत्नपल्लवपाणयः मञ्जरीजालहारिण्यो लोलशुभ्राम्बुदांशुकाः। स्वपरागाङ्गरागिण्यः कृतकौसुममण्डनाः आसेव्य काञ्चनशिला नितम्बतटशोभिताः। तरङ्गमौक्तिकप्रोत सरिन्मुक्तालतावृताः। लतावयस्यावलिता मुग्धमुग्धमृगात्मजाः। स्वभावोद्दामसौगन्ध्या वितीर्णफलभोजनाः। षट्पदश्रेणिनयनाः पुष्पापूरलताङ्गिकाः। आस्वाद्यस्यन्दतां याताः शीतलामलगात्रिकाः। रमयन्ति त्वमिव मां वनवीथ्यो वरानने। यथा विविक्तमेकान्ते मनो भवति निर्वृतं न तथा शशिबिम्बेषु न च ब्रह्मेन्द्रसद्मसु।
अस्मिन् सन्मन्त्रणे तन्वी न विघ्नं कर्तुमर्हसि। भर्तुर्विघटयन्तीच्छां न स्वप्नेऽपि कुलस्त्रियः। चूडालोवाच। प्राप्तकालं कृतं कार्यं राजते नाथ नेतरत्। वसन्ते राजते पुष्पं फलं शरदि राजते। जराजरठदेहानां युक्तो वनसमाश्रयः। न यूनां त्वादृशामेव तेनैतन्मे न रोचते। यौवनेन महाराज न यावद्वयमुज्झिताः। पुष्पौघेणेव तरवस्तावच्छोभामहे गृहे। पुष्पधाना पुष्पमितो जरसा सह काननम् समं गृहाद्गमिष्यामो हंसा इव सरोवरात्। अप्राप्तकालं नृपतेः प्रजापालनमुज्झतः। राजन्यस्यैव रन्ध्रस्य महदेनो भविष्यति। अप्राप्तकारिणं भूपं रोधयन्ति च वै प्रजाः। रोधयन्ति ह्यकार्येभ्यः प्रभुं भृत्याः परस्परम्। शिखिध्वज उवाच। अलमुत्पलपत्राक्षि विघ्नेनाभिमतस्य मे। विद्धि मां गतमेवेतो दूरमेकान्तकाननम्। बाला त्वमनवद्याङ्गि नागन्तव्यं वनं त्वया। पुंसामपि हि मृद्वङ्गि दुर्विगाह्यो वनाश्रयः। समर्था न वनावासे योषितः कठिना अपि। कानने पुष्पमञ्जर्यः सोढुं शस्त्रालिमक्षमाः। भवत्या पालयन्त्येह राज्ये स्थातव्यमुत्तमे। कुटुम्बभारोद्वहनं पत्यौ याते व्रतं स्त्रियः।
श्रीवसिष्ठ उवाच। इत्युक्त्वा दयितां राजा तामिन्दुवदनां वशी। उत्तस्थौ स्नातुमखिलं दिनकार्यं चकार च। अथोज्झितप्रजाचेष्टो रविरस्ताचलं ययौ। शिखिध्वजो वनमिव समस्तजनदुर्गमम्। संहृत्य विततं रूपं तमेवानुययौ प्रभा। नाथं भवननिष्क्रान्तं चूडालेवानुरागिणी। आययौ यामिनी श्यामा भुवनं भस्मधूसरं धृतव्योमापगं शर्वं संश्लेषा यमुनेव सा। दिक्षु सन्ध्याब्ददन्तासु स्थितासु कृतमण्डलम् तमालवालकाङ्कासु ज्योत्स्नाहासोदयाङ्कितम्। गच्छतोरपरं पारं दम्पत्योर्मैरवं पदं देवोद्यानमयं रन्तुं दिनश्रीदिननाथयोः। आगच्छतोरिदं पारं ह्यगतीक्ष्णकरोज्झितम् निशानिशानायकयोर्दम्पत्योर्मैरवं पुनः। तारागणोऽथ ददृशे विकीर्णो व्योमकुट्टिमे। मुक्तो मङ्गललाजानां दिग्बधूभिरिवाञ्जलिः। चन्द्रानना तमः श्यामा श्रान्ता कुसुमहासिनी। यामिनी यौवनं प्राप सरोजमुकुलस्तनी। कृतसन्ध्यासमाचारः सह चूडालयेष्टया। शुष्वाप शयने भूयो मैनाक इव सागरे। अथार्धरात्रसमये देशे निःशब्दतां गते। घननिद्राशिलाकोशनिलीने सकले जने। स तस्यां सम्प्रसुप्तायां शयने कोमलांशुके भृशं निद्राविमूढायां भ्रमर्यामिव पङ्कजे। तत्याजदयितां सुप्तामङ्काद् राजा शिखिध्वजः। स्वैरं स्वैरं मुखं राहोर्दिशं चान्द्रप्रभामिव। उत्तस्थौ शयनाल्लीन बधूकार्धाञ्चलांशुकात्। स लक्ष्मीकान्तिलोलोर्मेर्हरिः क्षीरार्णवादिव। वीरक्रमार्थं यामीति तत्रैवानुचरव्रजम् योजयित्वा जगामासौ पुरान्निर्गत्य पूर्णधीः। राज्यलक्ष्मि नमस्तुभ्यमित्युक्त्वा मण्डलाद्गतः। विवेशो ग्रामरण्यानीमेको नद इवार्णवम्। घनान्धकारगुल्माढ्या क्षुद्रभूतौघकर्कशा सारण्यानी निशा सार्धं समं तेनातिवाहिता। प्रातः शून्यामरण्यानीं स नीत्वा विततं दिनम् सममर्केण कस्यांचिद्विशश्राम वनावनौ। भानावदृश्यतां याते तत्र स्नानादिपूर्वकम् किञ्चित् फलादिकं भुक्त्वा तां निनाय तमस्विनीम्। पुनः प्रातः पुराण्युच्चैर्मण्डलानि गिरीन्नदीः जवादुल्लङ्घयामास राजा द्वादश शर्वरीः। ततो मन्दरशैलस्य तटस्थं जनदुर्गमम् प्राप काननमत्यन्त दूरस्थ जनतापुरम्।
रणत्प्रणालसलिल वापीवलितपादपम् शीर्णवेद्यालयज्ञातभूतपूर्वद्विजाश्रमम्। क्षुद्रप्राणिविनिर्मुक्त सिद्धसेव्यलतालयम् आपूर्णपादपलतं प्राणवृत्तिकरैः फलैः। तत्रैकस्मिन् समे शुद्धे स्थले सलिलमालिते शीतले शाद्वलश्यामे स्निग्धे सफलपादपे। समञ्जरीभिर्वल्लीभिः स चकारोटजालयम् प्रावृट्कालः स विद्युद्भिर्नीलाभ्रैरिव पञ्जरम्। मशृणं वैणवं दण्डं फलभोजनभाजनम् अर्घपात्रं पुष्पभाण्डमक्षमालां कमण्डलुम्। कन्थां शीतापनोदाय वृषीं चैव मृगाजिनम् आनीयायोजयात्तस्मिन् मठिका मन्दिरे नृप। यत्किञ्चिदन्यद्वा वस्तु योग्यं तापसकर्मणि तत्तत्र स्थापयामास जगतेव क्रमं विधिः। सन्ध्यापूर्वं जपं प्रातः प्रहरे स तदा करोत्। पुष्पोच्चयं द्वितीये तु स्नानं देवार्चनं ततः। पश्चाद्वनफलं किञ्चिद्वनकन्दं विसादि च भुक्त्वा जप्यपरो भूत्वा निनायैको निशाम्बशी। इति दिवसमखेदं मन्दरोपान्तकच्छे विरचित उटजेऽन्तर्मालवेषो निनाय। नवनृपतिविलासं तं न सस्मारकं वा स्फुरति हृदि विवेके राज्यलक्ष्म्यो हरन्ति।
इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे पूर्वार्धे चूडालोपाख्याने शिखिध्वजप्रव्रज्या नाम चतुरशीतितमः सर्गः। अब श्री Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के पूर्वार्ध के तिरासी और चौरासीवें सर्ग में चूडाला की सिद्धि का वैभव बताया गया है तथा गुरूपदेशकी सफलतामें किराटका आख्यान बताया गया है। इसके उपरांत शिखिध्वज महाराज का वैराग्य और चूडाला का उन्हें समझाना। परंतु राजा शिखिध्वज आधी रात के समय राजमहल से निकलकर चल देना और मन्दराचल के कानन में एक कुटिया बनाकर वहां निवास करना, इस आख्यान का वर्णन किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे रघुनंदन, इस प्रकार निरंतर योग का अभ्यास करने वाली वह राजरानी सती साध्वी चूडाला अणिमा आदि अष्टसिद्धियों के गुणों के ऐश्वर्य से संपन्न हो गई। मोह आदि दोषों तथा त्रिविध तापों का उपशम हो जाने से उसका हृदय गंगा जी की भांति निर्मल और शीतल हो गया। वह कभी आकाश मार्ग से गमन करती थी, कभी समुद्र के भीतर द्वीपों में पहुंच जाती थी और कभी स्वेच्छानुसार भूतल पर विचरण करती थी। इस प्रकार बिजली की प्रभा के समान चमकीले आभूषणों से विभूषित वह सुंदरी चूडाला आकाशगामिनी होकर यत्र तत्र घूमने फिरने लगी। वह मोतियों में प्रविष्ट हुए धागे की भांति काष्ठ, तृण, पत्थर, भूत, आकाश, वायु, अग्नि, जल आदि सभी पदार्थों में निर्विघ्नता पूर्वक प्रवेश कर जाती थी। इस प्रकार उसने मेरुगिरी के शिखरों पर और लोकपालों के नगरों में और दिशा एवं आकाश के मध्य में स्थित सारे भुवनों में सुखपूर्वक विचरण किया।
तथा पशु पक्षी, भूत पिशाच आदि एवं नाग, देवता, असुर, विद्याधर, अप्सरा और सिद्धों के साथ संभाषण आदि व्यवहार भी किया। चूड़ाला अपने स्वामी राजा शिखिध्वज को अनेक बार यत्न पूर्वक ज्ञानामृत का उपदेश करती थी, परंतु उनकी समझ में कुछ भी नहीं आता था। जैसे बालक को विद्या के गुण का अनुभव नहीं होता, वैसे ही इतने लंबे काल तक संपर्क में रहने पर भी राजा शिखिध्वज यह न जान सके कि मेरी पत्नी चूड़ाला ऐसी गुणशालिनी है। चूड़ाला ने भी अनधिकारी समझकर आत्मशांति की प्राप्ति से रहित राजा के सामने अपनी अणिमादि सिद्धियों के ऐश्वर्य को उसी प्रकार प्रकट नहीं किया, जैसे शूद्र को यज्ञ क्रिया नहीं दिखलाई जाती। श्री राम जी ने पूछा, हे ऐश्वर्यशाली गुरुदेव, इतनी बड़ी सिद्ध योगिनी चूड़ाला के प्रयत्न से भी जब राजा शिखिध्वज ज्ञान नहीं प्राप्त कर सके, तब भला अन्य साधारण व्यक्ति को ज्ञान की प्राप्ति कैसे हो सकती है? इसके उत्तर में श्री वशिष्ठ जी ने कहा कि हे रघुकुल भूषण राम, गुरु द्वारा उपदेश प्राप्त करने का क्रम केवल शास्त्र मर्यादा का पालन मात्र है। ज्ञान प्राप्ति का कारण तो शिष्य की विश्वासयुक्त विशुद्ध प्रज्ञा ही है, क्योंकि जानने योग्य ब्रह्म शास्त्रों के श्रवण से अथवा किसी पुण्य कर्म से नहीं जाना जाता, उसे तो आत्मा ही जानता है। श्री राम जी ने पूछा, हे मुनिश्रेष्ठ, यदि ऐसी ही बात है तो गुरुपदेश आत्मज्ञान में कारण नहीं है। तो जगत में जो यह क्रम प्रचलित है कि आत्मज्ञान का कारण गुरुपदेश है, यह कैसे उचित होगा? इस पर श्री वशिष्ठ जी ने कहा कि राघव, मैं इस विषय में एक दृष्टांत देता हूँ, सुनो।
विंध्याचल के जंगली प्रदेश में एक किराट रहता था। वह धन धान्य संपन्न होने पर भी अत्यंत कृपण था। हे श्री राम, एक बार वह उस जंगली मार्ग से कहीं जा रहा था कि उसकी एक कौड़ी किसी घास फूस से ढके हुए स्थान में गिर पड़ी। वह तो कृपण शिरोमणि तो था ही, अतः उस एक कौड़ी को वह तीन दिनों तक चारों ओर सारे घास फूसों को उलट पुलट कर खोजने का प्रयत्न करता रहा। उसके मन में बारंबार ऐसी कल्पना उठ रही थी कि यदि यह कौड़ी मिल जाती है तो समयानुसार इस एक कौड़ी से एक से चार और चार से आठ और आठ से सौ और सौ से हजार और हजार से फिर कई हजार कौड़ियां हो जाती। उस समय सहस्रों मनुष्य उस कृपण का उपहास कर रहे थे, परंतु वह उनकी तनिक भी परवाह न करके उस वन में आलस्य रहित होकर रात दिन खोजता ही रहा। तदनंतर तीन दिनों तक अथक परिश्रम करने के पश्चात उसे उस जंगल में एक महान चिंतामणि प्राप्त हुई, जो पूर्णिमा के चंद्रमंडल के जैसी आकार प्रकार की एवं प्रकाश वाली थी। उसे पाकर किराट का हृदय प्रसन्न हो गया और वह आनंद पूर्वक घर लौट आया। वह चिंतामणि जगत के संपूर्ण ऐश्वर्य के समान थी। उसकी प्राप्ति हो जाने से वह सुख शांति पूर्वक रहने लगा। हे निष्पाप राम, ब्रह्म संपूर्ण इंद्रियों से अतीत है और शास्त्रोपदेश से इंद्रिय संबंधी वृत्तियां उत्पन्न होती हैं, इसलिए गुरुपदेश से आत्मतत्व की प्राप्ति नहीं होती, अर्थात आत्मज्ञान में उपदेश कारण नहीं है। फिर भी गुरुपदेश के बिना आत्मतत्व की प्राप्ति भी नहीं हो सकती। वह कृपण कौड़ी की खोज न करता तो चिंतामणि की उपलब्धि उसे कैसे होती? इसलिए जैसे चिंतामणि की प्राप्ति में कौड़ी की खोज कारण है, वैसे ही इस महान अर्थरूप आत्मतत्व की प्राप्ति में गुरुपदेश पूर्णतया कारण न होने पर भी कारणता को प्राप्त है। क्योंकि हे श्री राम, पुरुष कार्य तो कुछ और ही करता है और उसे उस कार्य का फल अन्य ही मिलता है। यह बात तीनों लोकों में देखी सुनी जाती है। इसलिए आत्मज्ञान के अनंतर इस काल्पनिक जगत को अनासक्ति और निष्काम भाव से वहन करना ही श्रेयस्कर है। हे राघव, तदनंतर राजा शिखिध्वज तत्वज्ञान रूप परम पद की प्राप्ति के बिना वैसे ही अत्यंत मोह को प्राप्त हो गए, जैसे संतानहीन पुरुष पुत्र अभाव रूपी तम से अंधा सा हो जाता है। उनका मन दुखाग्नि से संतप्त हो उठा। अतः प्रिय वर्ग द्वारा लाई गई भोग सामग्रियाँ उन्हें आग की लपट के जैसी प्रतीत होने लगी। वैराग्य के कारण उनका मन उन भोग की वस्तुओं में तनिक भी सुख का अनुभव नहीं करता था। उन्हें अब एकांत प्रदेशों में निर्झर तटों पर और गुफाओं में ही निवास करना वैसे ही अधिक रुचने लगा, जैसे व्याध के बाण प्रहार से मुक्त हुआ जंतु एकांत में छिपना ही पसंद करता है। हे रघुनंदन, राजा शिखिध्वज सांत्वना पूर्वक अनुनय विनय करने वाले एवं समझाने बुझाने वाले भृत्यों के प्रार्थना करने पर दिन का सारा कामकाज करते थे। परंतु उनका वैराग्य प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा था। उनकी बुद्धि अत्यंत शांत थी। वे परिव्राजक की भांति रहते थे। इसलिए विशाल विषय भोगों तथा राज्यश्री का उपभोग करने में उनका मन खिन्न हो जाता था।
दूसरों को मान देने वाले हे श्री राम, वे शिखिध्वज महाराज देवकारी के निमित्त तथा ब्राह्मणों और स्वजनों के लिए गौ, भूमि और सुवर्ण आदि का खुले हाथों दान करने लगे। वे तप करने के लिए कृच्छ्र और चांद्रायण आदि व्रतों का अनुष्ठान तथा तीर्थों, वनों और आश्रमों में भ्रमण करने लगे। इतने पर भी उन्हें तनिक सी भी शोक शून्य स्थिति वैसे ही नहीं प्राप्त हुई, जैसे धनार्थी पुरुष को खान रहित भूमि के खोदने से निधि की प्राप्ति नहीं होती। इस प्रकार महान बुद्धिमान होते हुए भी राजा शिखिध्वज चिंता रूपी अग्नि से संतप्त होकर सूखते जा रहे थे। तब वे संसार रूपी व्याधि की औषधि के विषय में विचार करने लगे। इस प्रकार चिंता परवश होकर वे दीन हो गए। उन्हें अपना राज्य विष के जैसा प्रतीत होने लगा। इस प्रकार उनकी बुद्धि विषयों से खिन्न हो गई। अतः बहुमूल्य भोग पदार्थ सामने रखे जाने पर भी वे वैराग्य युक्त राजा उनकी ओर ताकते भी नहीं थे। इसी स्थिति में एक दिन चूडाला महल में बैठी हुई थी। तब राजा उससे मधुर वाणी में बोले, महाराज शिखिध्वज ने कहा, हे सूक्ष्मांगी प्रिय, मैंने बहुत दिनों तक राज्य का उपभोग किया और विभवपूर्ण पदों को भी भोग लिया। अब मुझे वैराग्य हो गया है। अतः मैं वन में जाना चाहता हूँ, क्योंकि वनवासी मुनि के ऊपर सांसारिक सुख और दुख, आपत्ति और संपत्ति, ये कोई भी अपना अधिकार नहीं जमा सकते। न तो उन्हें देश के विनाश से मोहपूर्वक दुख होता है और न संग्राम में प्रजाजनों का क्षय ही करना अथवा कराना पड़ता है।
अतः मैं वनवासी मुनियों के सुख को राज्य सुख की अपेक्षा अधिक उत्कृष्ट मानता हूँ। वैराग्य युक्त मन जैसा एकांत में सुख का अनुभव करता है, वैसा सुख उसे न तो चंद्रवदनी रमणियों के मुखमंडलों में मिलता है और न ब्रह्मा एवं इंद्र के भवनों में ही प्राप्त होता है। इसलिए हे सुंदरी, मैंने जो यह वन गमन का उत्तम विचार किया है, इसमें बाधा डालना तुम्हारे लिए उचित नहीं है, क्योंकि कुलीन स्त्रियाँ स्वप्न में भी पति की इच्छा को भंग नहीं करती। यह सब सुनकर चूडाला बोली, हे नाथ, जैसे बसंत ऋतु में पुष्प की शोभा होती है और शरद ऋतु में पुष्प भला मालूम देता है, उसी तरह जिस कार्य के करने का अवसर जब प्राप्त हो, उसी का उस समय संपादन करने से उसकी शोभा होती है। अप्राप्त काल के कार्य में शोभा नहीं होती। इसलिए जिनके शरीर बुढ़ापे से जर्जर हो गए हैं, उन्हीं के लिए वन का आश्रय लेना उचित है, आप जैसे युवकों के लिए नहीं। इसी कारण आपका यह विचार मुझे पसंद नहीं है। हे प्रियतम, जब वृद्धावस्था आने पर हम दोनों के सिर के बाल श्वेत पुष्प की भांति बिल्कुल सफेद हो जाएंगे, उस समय हम दोनों एक साथ ही घर से निकलकर वन को चले चलेंगे। साथ ही हे राजन, बिना समय के ही प्रजापालन रूप कर्म का परित्याग कर देने वाले राजा के राज्य का विनाश हो जाता है, जिससे उसे महान पाप का भागी होना पड़ता है। बिना अवसर के ही कार्य करने वाले राजा को प्रजाएं रोकती ही हैं। इसी प्रकार न करने योग्य कार्य से नौकर स्वामी को और स्वामी नौकर को परस्पर मना करते ही हैं। इस पर शिखिध्वज महाराज ने कहा, हे कमल नयनी प्रिय, तुम मेरे अभीष्ट कार्य में विघ्न मत डालो। अब तुम मुझे यहाँ से दूर एकांत वन में गया हुआ ही समझो।
हे अनिंदितांगी, कठोर से कठोर अंग वाली स्त्रियाँ भी वनवास के लिए समर्थ नहीं हो सकती। फिर तुम्हारे अंग तो बहुत ही कोमल हैं और तुम अभी नवयुवती हो, अतः तुम्हें तो वन में नहीं जाना चाहिए। वनवास तो पुरुषों के लिए भी अत्यंत कठिन होता है, अतः तुम्हें तो प्रजा का पालन करते हुए इस उत्तम राज्य में ही रहना चाहिए, क्योंकि पति के चले जाने पर कुटुंब का भार वहन करना स्त्री का धर्म है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे श्री राम, अपनी उस चंद्रवदनी प्राण प्रिया से ऐसा कहकर जितेंद्रिय राजा शिखिध्वज स्नान करने के लिए उठकर चल दिए और स्नान करके उन्होंने अपने संपूर्ण दैनिक कार्यों का संपादन किया। जब सायंकाल हुआ तब पुनः संध्याकालीन समस्त कृत्यों को पूरा करके वे अपनी प्रिय पत्नी चूड़ाला के साथ शैया पर सो गए। तदनंतर आधी रात के समय जब सारे देश में सन्नाटा छा गया, सारी जनता गाढ़ निद्रा में लीन हो गई और कोमल बिछावन से युक्त पलंग पर सोई हुई चूड़ाला भी गाढ़ निद्रा में निमग्न हो गई। तब जिस पलंग के आधे बिस्तर पर पत्नी सोई हुई थी, उस पलंग से राजा उठ खड़े हुए और उन्होंने कहा, हे राजलक्ष्मी, तुम्हें नमस्कार है। इस प्रकार कहकर अकेले ही अपने राजमहल से वन की ओर चल पड़े। चलते चलते वे महासागर में प्रवेश करने वाले नद की तरह एक भयंकर अरण्य में जा पहुँचे। पुनः प्रातःकाल होने पर राजा शिखिध्वज वेग पूर्वक वहाँ से आगे चले और बारह दिनों में बहुत से नगरों, देशों, पर्वतों और नदियों को लांग गए। तत्पश्चात वे मंदराचल के तटवर्ती एक कानन में जा पहुँचे, जो मनुष्य के लिए अति दुर्गम था।
वहाँ से मनुष्यों की बस्ती और नगर अत्यंत दूर पड़ते थे। वहाँ उन्होंने एक चौरस एवं शुद्ध स्थान में जो जल से घिरा हुआ शीतल हरी हरी घासों से आच्छादित होने के कारण श्याम, स्निग्ध तथा फलों से लदे हुए वृक्षों से संपन्न था एवं मंजरी युक्त लताओं से बांधकर अपने लिए उन्होंने वहाँ एक पर्णशाला बना ली। फिर राजा ने अपनी उस कुटिया में बाँस का चिकना डंडा फलाहार के लिए एक पात्र, अर्घ्य पात्र, पुष्प पात्र, कमंडलू और रुद्राक्ष की माला तथा शीत निवारण करने के लिए एक गुदड़ी तथा चटाई और मृगचर्म आदि लाकर यथास्थान रख दिए। इनके सिवा और भी जो कोई वस्तु तापस कर्मोपयोगी प्रतीत हुई, राजा ने उसे भी लाकर वहाँ रख लिया। फिर दिन के प्रथम प्रहर में प्रातःकाल उन्होंने संध्या पूर्वक जप और दूसरे प्रहर में पुष्प आदि का संचय कर लेने के बाद स्नान और देवार्चन किया। तत्पश्चात कुछ जंगली फल, कंद, मूल और कमल दंड आदि खाकर उन जितेंद्रिय नरेश ने जप परायण होकर अकेले ही वह रात बिताई। इस प्रकार मंदराचल की तलहटी में अपने द्वारा बनाई गई पर्णशाला के भीतर बैठकर जप करते हुए मालव नरेश शिखिध्वज खेद रहित होकर दिन बिताने लगे। वे अपने पूर्वानुभूत नित्य नूतन राजसी भोग विलासों का कुछ भी स्मरण नहीं करते थे। भला जिसके हृदय में विवेक पूर्वक वैराग्य का उदय हो जाएगा, उसके मन का अपहरण राज्य लक्ष्मियाँ कैसे कर सकती हैं?